स्वागत है आपका ये देश है हमारा के वीकेंड एडिशन में। mahua moitra पे आपका क्या स्टैंड है? क्या पैसे लेकर सवाल पूछना भी आपके गठबंधन में जायज हो गया है?
क्या कैश लिया दिया गया है? दिखाइए, दिखाइए आप कैश कहां लिया दिया गया है।
मोदी जी ने कहा है एक गारंटी है कि एक भ्रष्टाचारी छूटेगा नहीं, गर्दन से टांग देंगे और एक एक रुपया वसूलेंगे।
जी, ये ये राम की भाषा नहीं है, राम मर्यादा मर्यादाओं के राम है।
ये राम की भाषा नहीं है, रावण की भाषा है।
महंगाई बेरोजगारी की जिसपे बोली नहीं इतने देर से, सत्ता बनाई, सत्ता बनाई, सत्ता बनाई, सत्ता बनाई,
नहीं, पर चर्चा का विषय नहीं है।
ले लो, क्या हो गया?
जनता को क्या दिया?
वाकई ये नहीं पता था कि इनके ट्रांसफार्मर फूक जाएंगे, फुक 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 सब उड़ गए बेचारे।
हमारा दर्द है कि जाएं तो जाएं कहाँ, समझेगा कौन यहाँ, दर्द भरे दिल की ज़बान।
आप देख रहे हैं ये देश है हमारा amish devgan के साथ।
नमस्कार व्यूअर्स, मैं हूं amish devgan और इस हफ्ते की दो बड़ी घटनाएं हैं। पहली कैश फॉर क्वेरी यानी संसद में पैसे लेकर सवाल पूछने वाली mahua moitra को देश के सदन से निष्कासित कर दिया गया है, यानी हटा दिया गया है। संसद की एथिक्स कमेटी की सिफारिश के आधार पर यह बहुत बड़ा एक्शन हुआ है। तो दूसरी तरफ झारखंड में कांग्रेस के सांसद dheeraj kumar sahu के घर से, ठिकानों से इनकम टैक्स विभाग ने 200 करोड़ रुपए, एक नहीं दो नहीं, 200 करोड़ रुपए कैश बरामद किए हैं। जिसके बाद प्रधानमंत्री मोदी ने कहा है कि जनता से जो लूटा है उसकी पाई पाई लौटानी होगी, यह मोदी की गारंटी है। और इन दोनों घटनाओं से साबित हुआ है कि चाहे आप किसी भी पद पर बैठे हो, आपके पीछे कितनी भी बड़ी राजनीतिक पार्टियां खड़ी हो, कितनी सारी खड़ी हो, लेकिन इस देश से और यहां के लोगों से धोखा कर आप बच नहीं सकते। लेकिन इस बीच एक और बड़ी घटना हुई है व्यूअर्स। रूस के राष्ट्रपति blamdir putin ने कहा है कि रूस और भारत के संबंध लगातार मजबूत हो रहे हैं और इसकी मुख्य गारंटी, ये वो कह रहे हैं, प्रधानमंत्री मोदी की पॉलिसी है, क्योंकि मोदी के राज में भारत को ना डराया जा सकता है, ना धमकाया जा सकता है और ना ही मजबूर किया जा सकता है, ये पुतिन कह रहे हैं। यानी मोदी की गारंटी का डंका अब पूरी दुनिया में बजने लगा है। तो आज जनता जनार्दन के बीच से, युवाओं के बीच से होगी वीकेंड की ये सबसे बड़ी पॉलिटिकल डिबेट। स्वागत है आपका ये देश है हमारा में।
इन चुनाव नतीजों ने ये साफ कर दिया है कि मोदी की गारंटी में ही दम है।
मोदी की गारंटी, हैट्रिक की गारंटी। प्रधानमंत्री मोदी की गारंटियों का जादू कुछ इस तरह सर चढ़कर बोला कि bjp ने पांच राज्यों में हुए चुनाव में से तीन को जीतकर झंडा गाड़ दिया।
मोदी जी की तिलिस्मी पे चलने वाला पार्टी है, तो ये bjp की जीत नहीं, मोदी की जीत है।
खास बात यह है कि bjp उस राज्य में भी जीती जहां एंटी इनकम्बेंसी होनी चाहिए थी, वहां भी जीती जहां गुटबाजी का सबसे बड़ा खतरा था, और छत्तीसगढ़ जैसे राज्य में भी जीती जहां टीम bjp ज्यादा मजबूत नहीं थी। हर जगह सिर्फ एक चेहरा चला, नरेंद्र मोदी।
मध्य प्रदेश के मन में मोदी जी हैं।
देश में अगर किसी की गारंटी है तो एक ही गारंटी है, वो मोदी जी की गारंटी।
मेरे परिवारजनों,
प्रधानमंत्री मोदी की तमाम गारंटियों में से भ्रष्टाचार के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की गारंटी भी है। और ताजा एक्शन झारखंड से कांग्रेस के राज्यसभा सांसद धीरज साहू के 10 ठिकानों पर हुआ है और इन ठिकानों से 200 करोड़ रुपए कैश मिल चुका है।
पूरी पूरी अलमारी भ्रष्टाचार की काली कमाई से भरकर कांग्रेस के नेता अपनी जेब भर रहे हैं।
इस बीच mahua moitra पर कैश फॉर क्वेरी मामले में लोकसभा में एथिक्स कमेटी की सिफारिश को मान लिया गया और उनकी संसद सदस्यता रद्द कर दी गई है। और अब मोदी की इसी गारंटी का डंका विदेशों में भी खूब बज रहा है।
Let me say that the relations between Russia and India are consistently developing in all the areas, and the main guarantor for that is the policy led by Prime Minister Modi, His Excellency. I cannot imagine His Excellency Modi getting intimidated or being forced to take any steps or actions that would go against the national interests of India and the people of India. And there is pressure against him, I am aware of that.
उधर हिंदू पट्टी के तीन राज्य हारने और दक्षिण का तेलंगाना जीतने के बाद कांग्रेस ने दो सूत्रीय एक्शन प्लान अपनाया है। पहला, दक्षिण और उत्तर भारत में बंटवारे का, दूसरा, इंडी गठबंधन को फिर खड़ा करने का। हालांकि अभी तो कांग्रेस दोनों ही प्लानिंग में नाकाम होती साबित हो रही है। सवाल यह है कि मोदी के चेहरे का तोड़ विपक्ष आखिर निकालेगा कैसे?
और मेहमानों के पास जाने से पहले मैं आपको बता देता हूं आज के डिबेट के बड़े मुद्दे क्या है। सवाल के बदले कैश, संसद से महुआ आउट, यह आज का बड़ा मुद्दा है। दूसरा बड़ा मुद्दा है भ्रष्टाचार के खिलाफ मोदी की गारंटी, और तीसरा बड़ा मुद्दा है मोदी फैक्टर, जिसको पुतिन से लेकर देश के पांच राज्यों के चुनाव में हमने देखा है। तो आज इन सब मुद्दों पर हम अहम बहस करेंगे। मेरे साथ कौन कौन जुड़ा है, आइए आपको परिचय करा देते हैं। पहले जनता जनार्दन, आपका अभिनंदन है news18 की इस बड़ी चर्चा में। मेरे साथ गौरव भाटिया है, भारतीय जनता पार्टी के लोकप्रिय प्रवक्ता। मेरे साथ आज की इस चर्चा में जुड़ रहे हैं आचार्य प्रमोद कृष्णम, कांग्रेस पार्टी के नेता हैं, अभिनंदन है। मेरे साथ राजेश गुप्ता है, विधायक आम आदमी पार्टी के। मेरे साथ अनुराग भदौरिया है, जो लेट एंट्री कर रहे हैं एज यूजुअल, प्रवक्ता समाजवादी पार्टी के, अपने फेमस हरे कुर्ते में, तो आपका भी अभिनंदन है। तो आप तमाम लोगों का अभिनंदन है। लेकिन इस चर्चा की शुरुआत गौरव भाटिया आपसे करते हैं। क्या भारतीय जनता पार्टी के पास मोदी नाम केवलम है? सवाल नंबर एक। लेकिन ऐसा लगता है कि मोदी नाम केवलम तो है ही, लेकिन भ्रष्टाचार पर आप वार भी करना चाहते हैं, लेकिन टारगेट सिर्फ विपक्ष को लग, विपक्ष को टारगेट पे सिर्फ विपक्ष है। 40 सेकंड।
देखिए अमित जी, आपने बताया कैसे व्लादिमीर पुतिन जी ने भी नरेंद्र मोदी जी की तारीफ करी है, तो ये कहना गलत नहीं होगा कि विदेश में जिसका बज रहा है डंका और विपक्षियों की जिसने लगा दी है लंका, वो नाम कौन है बोलो?
जी
मोदी जी वो नाम है। और ये वाकई हमारे लिए गर्व की बात है कि छाती हमारी छप्पन इंच की हो जाती है। जो ये भ्रष्टाचारी सारे भ्रष्टाचार के गोंद से जुड़े हुए थे, आपने एक फिल्म देखी होगी जिसमें एक क्राइम मास्टर गोगो था, आया हूं तो कुछ तो लेके जाऊंगा, तेरी जेब में अठन्नी पड़ी है तो वो भी चुरा के ले जाऊंगा।
जी,
ये वही लोग हैं। और आज मोदी जी कह रहे हैं जनता ने आशीर्वाद दिया है तो अठन्नी चुराई है वो निकाल के जनता के पास दे के जाऊंगा। ये ईमानदारी का सर्टिफिकेट है और इसलिए हमारे लिए गर्व की बात है। दूसरी बात, ये सबको पता था कि तीन दिसंबर को इनको करंट लगेगा। अमित जी वाकई ये नहीं पता था कि इनके ट्रांसफार्मर फुक जाएंगे, फुक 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 सब उड़ गए बेचारे। क्यों? आप सोचिए, नेता अपना मुंह काला कर रहे हैं कांग्रेस। अरे स्वामी जी का तो थोड़ा सा मतलब काला नहीं हुआ, अरे तो यही तो सोचिए और सोचिए, अगर आपने कितनी बड़ी बात कह दी, वो सतीश जारकीहोली जो कहता है हिंदू गंदा शब्द है, हमारे भाई कन्हैया का सर तन से जुदा हो गया और अशोक गहलोत सोते रहे, तो ऐसे कुंभकर्ण को बाहर उखाड़ के फेंक दिया जनता ने।
स्वामी जी तो आचार्य हैं भाई, अगर इनका मुंह काला हुआ तो धर्म का मुंह काला हो रहा है फिर।
यह गर्व की बात है हमारे लिए।
जी आ, जी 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 आज आप फॉर्म में है पूरे।
तीसरी बात, एक बात और, एक बात और बता दूं आपको, आपने म...
हाँ
नहीं, देखिए ऐसा है क्या, भारतीय जनता पार्टी में हमारे जो नेता हैं नरेंद्र मोदी जी, तेंदुलकर, विराट कोहली, द्रविड़, धोनी, सबको मिला दीजिए, वो शक्ति, वो ऊर्जा, राष्ट्र के प्रति प्रेम है वो तो नरेंद्र मोदी जी का है।
जी
उनका प्रवक्ता, उनका प्रवक्ता कैसे ना जो है जोश में हो और जनता के दिल की आवाज मैं जानता हूं। मैं अंत करूंगा एक बात कह के, mahua moitra की आपने बात करी, चाहे गांधी परिवार हो, चाहे उधर अखिलेश यादव हो उनका परिवार हो, चाहे mahua moitra हो, चाहे कोई और हो, चाहे पापी आपके अरविंद केजरीवाल हो, कानून से ऊपर नहीं हो।
जी। जी,
संसद की गरिमा को भंग करोगे तो निष्कासित भी होगे, निकाल भी दिए जाओगे।
ठीक है, मैं मैं जी मैं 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 कह रहा हूं आचार्य जी आपके पास आता हूं।
ये होना चाहिए लोकतंत्र में जो अब हो रहा है।
आपको राम मंदिर में जब प्राण प्रतिष्ठा करी जाएगी उसका न्योता मिला है, ये वाकई देश के लिए भी गर्व की बात है, लेकिन वो विषय अलग है। लेकिन मैं इस एक विष, इस विषय को छूना चाहता हूं। इनका जोश तो हाई है और आपके यहां मुंह काला कलाई है। मतलब मैं इसलिए ये बोल रहा हूं कि आपके नेता ये कर रहे हैं, और ये सवाल मैं आज इसलिए आपसे पूछ रहा हूं, क्या आपको लगता है भ्रष्टाचार को लेकर पूरा गठबंधन फंस रहा है? कहीं mahua moitra है, कहीं एक सांसद के घर से 200 करोड़ रुपए कैश निकल आए हैं। 200 करोड़ क्या, मुझे नहीं लगता किसी ने 2 करोड़ या कैश देखे होंगे, लेकिन 200 करोड़ कैश निकल आए। आचार्य जी कैसे बचिएगा इन सब चीजों से?
और देखिए amish devgan जी, दो तीन बात हैं। पहली बात यह है, भगवान श्री राम की जन्मभूमि के मंदिर के उद्घाटन समारोह, प्राण प्रतिष्ठा समारोह में मुझे श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ने मुझे आमंत्रित किया है। बल्कि मैं इसको आमंत्रण नहीं मान रहा हूँ, मैं इसको अपने पूर्व जन्मों के प्रारब्ध के पुण्यों का फल मांग रहा हूँ और भगवान की कृपा से
बहुत बढ़िया, जोरदार तालियां इस बात पर। जी
इसका मैं आभार प्रकट करता हूँ। दूसरी बात यह है कि मैं आज थोड़ा सा चिंतित हूँ। चिंतित इस बात से हूँ कि पुतिन रूस के राष्ट्रपति हैं, उन्होंने हमारे देश के प्रधानमंत्री की तारीफ कर दी है, तो हमारे देश में कुछ ऐसे लोग भी हैं जो पुतिन को भी कहेंगे कि तुम भाजपाई हो। कहीं पुतिन को भाजपाई होने का वो सवाल ना खड़ा कर दें। हमारे हैं कुछ ऐसे वामपंथी मित्र जो ये कहेंगे पुतिन भी भाजपा ज्वाइन करेगा। नहीं, उधर मत देखिए, भदौरिया जी भाज वो वामपंथी नहीं है।
बहुत बढ़िया जी, तो नीचे देख रहे थे जी।
हाँ, नहीं नहीं। दूसरा, अब तीसरा पॉइंट आया आपका कि ये पैसा मिला, ये मिला, वो मिला, बिल्कुल ठीक है। दो चार करोड़ रुपया तो एजेंसियां रख देती हैं, जैसे हमारे यहाँ छत्तीसगढ़ में एक, एक टेम्पो में रख दिया था, लेकिन ये 200 करोड़ की रकम है, तो मैं इसे ऐसे नहीं मानता, ये नहीं कहूँगा कि एजेंसियों ने रख दिया होगा, ज़रूर कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ है। लेकिन हमें इस देश की न्यायपालिका पर, एजेंसियों पर पूरा भरोसा है। मुझे ऐसा लगता है कि गौरव भाटिया जी शायद ज़्यादा जानते होंगे कि इन्होंने चुनाव के बीच में कहा था, भाई भूपेश बघेल जी को पाँच करोड़ छः करोड़ रुपया जो है वो कैश पकड़ा गया कि ये बघेल जी का है। फिर कहा कि हम किसी एक महादेव ऐप आया कि जी 500 कुछ करोड़ रुपया हमने चीफ मिनिस्टर को दिया। अब चुनाव खत्म हो गया, रिजल्ट आ गया, कांग्रेस हार गई, bjp जीत गई। क्या गौरव भाटिया जी वो जो आपने आरोप लगाया और जो धन मिला उसकी कार्रवाई या उसकी जांच कहीं आगे तक बढ़ाएंगे या सिर्फ हमारे नेताओं को बदनाम करने के लिए ये हथकंडे आप अपनाते हैं? ये मेरा सवाल है।
ओके गौरव भाटिया,
धन्यवाद।
हाँ,
ये जी, ये सारे भ्रष्टाचारी विपक्ष में ही है।
गंभीरता से।
मैं पहले तो बधाई दूंगा कि इन्होंने अपने पिछले जन्म में जो पुण्य किए हैं उसका प्रारब्ध है, लेकिन किसी ने पाप भी किया है और वो प्रायश्चित कर रहा है। जिसने कहा भगवान राम काल्पनिक हैं, वो कौन है? बावन साल के अपरिपक्व नेता राहुल गांधी और कांग्रेस पार्टी। और मैं आपको बता दूं, अगर भारत में रहना है तो ईश्वर और भगवान राम कहना है, यही हमारे डीएनए में है, यही हमारी सोच है, यही हमारी संस्कृति है। दूसरी बात, भाई साहब ने कहा कि आपने महादेव ऐप पे आरोप लगाए। आचार्य जी, बड़ी विनम्रता से मैं आपको बताता हूं, महादेव ऐप का जो आपने घोटाला किया, और घोटालेबाज तो कांग्रेस पार्टी है, उनके डीएनए में घोटाला है, कोई बड़ी बात नहीं है। सोनिया गांधी और राहुल गांधी में बात हो, मां और बेटा एक दूसरे के साथ घोटाला कर दे। राहुल गांधी कहे कि 100 करोड़ रुपए आने हैं, आए हो 200 करोड़, ऐसा भी हो सकता है। लेकिन मैं बता दूं, एजेंसियां अपना काम कर रही हैं। वो अब सीबीआई पिंजरे का तोता नहीं रही जो आपके समय में थी, और ऐसी कार्रवाई होगी जैसा हम लोग कहते आए हैं। जनता ने चोट मारी वोट की, सीट से हट गए, कोई बड़ी बात नहीं है।
जी
जांच एजेंसियों के पास सारे प्रमाण होंगे, जेल की सलाखों के पीछे चक्की पीसिंग ऑल्सो। और दूसरी बात, कर्नाटका में आप भी तो कहते थे चालीस प्रतिशत सरकारा, क्या कार्रवाई करी आपने? कोई कार्रवाई नहीं करी, क्योंकि ये भ्रष्टाचारी जहां जाते हैं वहां पे भ्रष्टाचार करते हैं। आप सोचिए, नौ अलमारियां और 200 करोड़ रुपया, 200 करोड़ रुपया काला धन जो आज मिला है IT department को, ये जनता का है, ये युवाओं का है, ये हमारी बहनों का है, हमारे भाइयों का है, और उन्हीं को जाना चाहिए।
जी, एक जी जी जी
और मोदी जी ने कहा है, एक गारंटी है कि एक भ्रष्टाचारी छूटेगा नहीं, गर्दन से टांग देंगे और एक एक रुपया वसूलेंगे। ये है मोदी जी की गारंटी।
मैं मैं पीएम के मैं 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 पीएम के ट्वीट पर आता हूं। आचार्य जी, पीएम ने ट्वीट करा कि देशवासी नोटों के ढेर को देखें और इनके नेताओं के ईमानदारी के भाषणों को सुने, जनता से जो लूटा है उसकी पाई पाई लौटानी पड़ेगी, ये मोदी की गारंटी है। शुक्रवार को हमने सदन के अंदर देखा, सदन के जब बाहर आई mahua moitra तो सोनिया जी पीछे खड़ी थी और mahua moitra अपने आप को जस्टिफाई कर रही थी कैश फॉर क्वेरी के मामले में। क्या कहना चाहते हैं आचार्य जी आप?
देखिए, इसके दो पहलू हैं, एक है नैतिकता, शुचिता, दूसरा है राजनीति का पहलू। तो नैतिकता के आधार पर तो मैं समझता हूं कि ये सब चीज़ें ठीक हो सकती हैं, लेकिन राजनीतिक दृष्टिकोण से तो महुआ महुआ मोइत्रा को मोइत्रा को इसका लाभ मिलेगा। उन्हें आपने लोकसभा की सदस्यता उनकी खारिज कर दी, वो फिर चुनाव जीत के आ जाएंगी, फिर क्या करोगे?
पर नैतिकता सही है ये?
नहीं, मैं तो नैतिकता के दृष्टिकोण से ठीक नहीं मानता। अगर कोई सांसद इस तरह की हरकत करता है तो मैं उसके पक्ष में नहीं खड़ा हूं, क्योंकि संसद में जो पहुंचता है उस पर हमारा फेथ होता है, हमारे भारत की जनता उस पर फेथ करती है। और भारत की संसद इसलिए है कि भारत के जनमानस की समस्याओं को, भारत की जनता के दर्द को वहाँ उठाया जाए। भारत की संसद इसलिए किसी भी संसद के सदस्य को अनुमति नहीं देते कि किसी से कॉन्स्पिरेसी करो, किसी से डील करो। लेकिन आ, मुझे नहीं लगता कि mahua moitra जैसी सीनियर लीडर ने ऐसा कुछ किया होगा, मगर अगर संसद की समिति ने इस तरह की कोई बात की है तो मैं संसद के फैसले पे, लोकसभा के स्पीकर के फैसले पे उंगली उठाने वाला मैं कौन होता हूं?
जी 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 रा, जी राजेश रा, राजेश गुप्ता और अनुराग भदौरिया, मैं आप दोनों के पास आता हूं। राजेश गुप्ता, आपसे मैं जानना चाहता हूं, ऐसा लग रहा है कि इंडिया गठबंधन, मतलब अगर सीटों पे बात होना हो लेकिन भ्रष्टाचार पे अगर वार होता है तो इंडिया गठबंधन में हाहाकार मच जाती है, उसमें एका जरूर हो जाता है।
देखिए, इतना
और आपको भी लगता है मोदी की गारंटी चलती है इस देश में,
मुझे लगता है कि अगर आप पिछले कुछ दो तीन सालों में जाएंगे तो ये जो शब्द आप सुनते हैं गारंटी, ये बनाया ही आम आदमी पार्टी के द्वारा है। अगर आप 2020 का इलेक्शन देखें तो अरविंद केजरीवाल जी ने इस शब्द को बार बार इस्तेमाल किया कि अरविंद केजरीवाल की एक गारंटी है, तो मोदी जी ने हमारा वो शब्द ले लिया, अच्छी बात है, ले लें, कोई दिक्कत नहीं है।
लेकिन ले ली नहीं लिया, तीन राज्य भी ले लिए।
लेकिन कोई बात नहीं, तीन राज्य में इतनी पुरानी पार्टी है, जो इतनी पुरानी पार्टी है, देखिए 1984 में उनके पास भी दो ही सांसद थे।
जी,
हमारी पार्टी 10 साल पुरानी पार्टी है, 10 साल में दो राज्य है, एक राज्य को तीन बार जीत चुके हैं, तो नहीं किसी से भी लिए, ये ये 93 के बाद में, 93 के बाद में एक बार भी पावर में नहीं आ पाए दिल्ली में।
वो भी कांग्रेस से लिए, वो भी कांग्रेस से लिए, किसी से नहीं, इन्हीं से लिए।
आप देखिए लगातार वनवास भोग रहे हैं। दूसरी बात मैं बार बार सुन रहा था कि पुतिन जी ने तारीफ कर दी। अरे भाई, ऐसा लग रहा है हिटलर की तारीफ मुसोलिनी ने कर दी, इससे क्या फायदा हो गया बताइए? क्या लेना देना इस बात का कि कोई अगर यही बात कोई और कह देता, अरविंद केजरीवाल की तारीफ कर दे, बिल्कुल
आपने कहा हिटलर की तारीफ मुसोलिनी ने कर दी।
मैं उत्तर दूंगा
बिल्कुल यही है, क्योंकि दोनों के दोनों डिक्टेटर थे और हमारे वाले साहब भी पूरे डिक्टेटर ही हैं, किसी की मान तो बात तो मानते नहीं, तो इससे फायदा क्या है?
क्या मोदी चुनाव से नहीं जीते 2019 में?
इससे नहीं, चुनाव जीतना एक अलग चीज हो सकती है। इंदिरा गांधी जी भी लगातार चुनाव जीतती थी। चुनाव जीतने का मतलब ये कतई नहीं है कि आप जो भी कर रहे हैं आप सही कर रहे हैं, बहुत सारे कारण होते हैं उसके पीछे।
इंदिरा गांधी भी ज्यादा चुनाव जीती थी, तो इंदिरा गांधी क्या थी?
इंदिरा गांधी जी भी लगातार चुनाव जीतती रही थी, तो उस, उन्होंने, उन्होंने क्या सारे काम सही करे?
तो फिर
क्या ये मान लेंगे? क्या गौरव भाटिया जी ये कहेंगे कि लगातार इंदिरा गांधी चुनाव जीत रही थी या कांग्रेस सत्तर साल राजनीति में रही, लगातार शासन करती रही, सत्ता में रही, तो सब कुछ सही था?
मैं उत्तर दे दूं,
ऐसा नहीं है, बहुत सारे कारण होते हैं जीतने हारने के पीछे।
जी जी जी
उसके, इसके अलावा आपने Mahua Moitra जी की बात करिए, मैं तो सोच रहा था कैश फॉर क्वेरी मैंने सुना सबसे पहले कब था। बहुत धन्यवाद था bjp के उन छह सांसदों का, क्योंकि ग्यारह सांसद थे उसमें, दस लोकसभा में थे, एक राज्यसभा में थे जो उसमें पकड़े गए थे, छह उसमें भाजपा के थे। और उस वक्त आडवाणी जी ने कहा था कि ठीक है इन्होंने करप्शन तो करा, लेकिन उससे बड़ी बात यह कि स्टूपिडिटी है और इनकी सदस्यता रद्द करना बहुत बड़ी सजा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो क्या आज गौरव भाटिया जी ये कहेंगे कि आडवाणी जी गलत थे?
ठीक ठीक है जी, ये अच्छा पॉइंट है, ये अच्छा पॉइंट है। आडवाणी जी गलत थे, Gaurav Bhatia, then Anurag I will come to you. Gaurav Bhatia,
देखिए, सबसे पहले तो मेरे देश के चुने हुए प्रधानमंत्री को हिटलर बुलाते हैं ना, तो मैं ये कहूंगा ओसामा बिन लादेन की पार्टी के और ईदी अमीन से बड़ा कोई डिक्टेटर नहीं था।
इंदिरा गांधी पर आप पे आऊंगा आचार्य जी। जी
जनता को मारता था, ठगता था, वो ईदी अमीन की पार्टी के ये प्रवक्ता हैं और जनता ने इनको सबक सिखाया। ये मुझे कहने की आवश्यकता नहीं, मैं रिपोर्ट कार्ड लाया हूं। पापी आप कट्टर बेईमान का हाल क्या हुआ है जनता सुन ले। ये तीन प्रदेशों में, मध्य प्रदेश में इनकी सीटें आई अंडा, इनकी सीटें आई छत्तीसगढ़ में अंडा, और उसके साथ राजस्थान में आई अंडा। तीन अंडे ऑमलेट बना रहे हैं आजकल अरविंद केजरीवाल, कह रहे हैं आओ मेरे कभी दुकान पे खिलाऊंगा। और दुख की बात क्या है, देखिए राजनीतिक हैसियत होती है, बड़ी इज्जत से बोल रहा हूं। नरेंद्र मोदी जी हिमालय की चोटी और अरविंद केजरीवाल की नीयत है खोटी, और नोटा से कम वोट आए हैं इनके, zero percent, zero point five percent, zero point four percent.
ji
अरे ये लोग नरेंद्र मोदी जी से क्या लड़ेंगे? अब बताओ, जहां अरविंद केजरीवाल चले जाते हैं वहां घोटाला पहले हो जाता है। मैं बच्चों की कसम खाता हूं, मैं कभी राजनीति में नहीं आऊंगा। अरे बच्चे गए भाड़ में, राजनीति में आ गए अरविंद केजरीवाल। मैं अपनी बीवी की कसम खाता हूं, मैं कांग्रेस का सपोर्ट नहीं लूंगा। अरे बीवी से क्या लेना देना, ले लिया कांग्रेस का सपोर्ट। मैं कसम खाता हूं अपने गुरु की, अरे गुरु को ही ठग दिया, ऐसा कोई सगा नहीं जिसे अरविंद केजरीवाल ने ठगा नहीं। और बच्चों को, हमारे प्यारे बच्चों को ये कहते हैं कि शिक्षा का मॉडल, मैं बात पूरी कर लूं, इतना मत ऐसा, अरे कोई आ जाएगा, दगे कारतूस है, साइडलाइन कर दिए गए, कहां पड़े हो चक्कर में, कोई नहीं है टक्कर में।
जी जब जवाब जी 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 नहीं नहीं, पर उनका भी अधिकार है। नहीं, पर दो जगह पे।
अरे मेरी बात पूरी हो जाए, आप जाइएगा।
जी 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 नहीं नहीं, हम हम किसी के चक्कर में नहीं पड़े, हम किसी के चक्कर में नहीं पड़े, लेकिन लेकिन नहीं नहीं, ये आपने बोला क्यों पड़े हो चक्कर में, कोई नहीं है टक्कर में, सही कहा आपने।
लास्ट बात, आखिरी बात, क्यों भारत के चक्कर में नहीं है? भारत के चक्कर में नहीं है। हाँ तो भारत का प्रधानमंत्री कौन है?
हमारे कार्यक्रम के टक्कर में कोई नहीं है, लेकिन
भारत का प्रधान, ये लीजिए।
ये जो
लेकिन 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 लेकिन
अरे आप आप
अमीश भाई,
लेकिन लेकिन हमारे कार्यक्रम के टक्कर में कोई नहीं है, लेकिन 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 लोकतंत्र का तकाजा है कि अगर 200-300 सीटों वालों का अधिकार है बोलने का, तो दो सीटों वालों को भी अधिकार है बोलने का।
आप सुनिए, मैं अपनी बात पूरी कर लूं, दस सेकेंड। अरे तो बात पूरे करने का अधिकार तो हमारा भी है।
यह लोकतंत्र का तकाजा कहता है।
अरे ये भ्रष्टाचार, हाँ,
और और मैं मैं इसमें माननीय अटल जी को कोट करता हूं, उन्होंने बोला था हमारे दो सांसद हैं लेकिन बोलने का अधिकार तो है, इसलिए चाहे दो रहे चाहे
इन्होंने
चोरी चोरी करने का, चोरी करने का अधिकार तो नहीं है, चोरी का अधिकार तो नहीं
200 रहे चाहे 400 रहे, अधिकार अधिकार होता है। गौरव भाई
अमीश भाई
है। मैं अंत कर रहा हूं, मैं अंत कर रहा हूं, दस सेकंड और मेरे साथी देंगे मुझे।
सर, चोरी का अधिकार किसी का नहीं है। हाँ, 10 सेकेंड आप आप मर्यादित डिबेट कर रहे हैं, ये अच्छी बात है।
मैं मैं इनका रिपोर्ट कार्ड एक बात और कह के रख देता हूं।
जी जी जी
एक तरफ हैट्रिक लगी, तीनों प्रदेश नरेंद्र मोदी जी ने जितवा दिए, गारंटी थी।
जी
इनका रिपोर्ट कार्ड क्या है? हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट क्या?
जी
205 सीटों में लड़े, 205 में जमानत जब्त हो गई। Hundred percent report card Arvind Kejriwal का है। ये है पापी आप।
ठीक ठीक है, जवाब जवाब।
हाँ, आप बोल ले।
अमीश भाई जो हमें जीरो पे बता रहे हैं, वो दिल्ली में 2015 में ऑटो पे घूम रहे थे, तीन सीटें थी इनके पास, और अब की बार छोटे हाथी पे आ गए, आठ है छोटे। ये देखिए दिल्ली में, दिल्ली की तरह सुनिए, दिल्ली, हाँ दिल्ली में इनका हाल देखिए।
और इनके पास तो तब भी जीरो थे, अब भी जीरो है।
मैं कह रहा हूं 93 में एक बार जीत गए गलती से, तीन मुख्यमंत्री बदले इन्होंने पांच साल के अंदर। अब पंद्रह साल शीला जी को हरा नहीं पाए, हम नहीं होते तो इस बार भी आप नहीं हरा पाते, आपके बस का नहीं है। आप एमसीडी भी हार गए दिल्ली में, वहां पे गए, आप पंजाब में इनकी हालत देख लीजिए, ढूंढने को आदमी नहीं मिलते। पंजाब के कांग्रेसी पुराने जो बिल्कुल खत्म होने को आगे बेचारे पचहत्तर अस्सी साल के, जिनको ये कहते रिटायर कर देना चाहिए, मार्गदर्शन मंडल में भेज देते हैं अपनी पार्टी में मोदी जी आगे से हटाने के लिए, दूसरी पार्टी से उनको ले लेते हैं, उनको इंपोर्ट करके वहां पे अपने आप पंजाब में बिठाए, इनके पास आदमी नहीं है देखने को। ये मुझे रिपोर्ट कार्ड बता रहे हैं, अगर मैं इनका केरला का रिपोर्ट कार्ड निकाल लूं, जो इतनी बड़ी दुनिया की पार्टी है, अगर तमिलनाडु का रिपोर्ट कार्ड निकाल लूं तो उनको पता लग जाएगा आज का, और दस साल पहले का अगर निकाल के आंध्रा का दिखाऊंगा तो पता नहीं क्या होगा। तो ये इतनी एक,
अच्छा, एक आप, आपका कहने का मतलब है कि bjp का रिपोर्ट कार्ड बड़ा खराब है तीन राज्यों में जीत के बाद भी।
हाँ हाँ नहीं नहीं देखिए, हाँ बिल्कुल, सिर्फ हिंदी बेल्ट के अलावा कौन पूछ रहा है इनको?
और कोई
कोई कुछ नहीं पूछता।
भटक गए,
और उसके अलावा एक मिनट, कोई नहीं पूछा।
हिंदी बेल्ट के अलावा आप कह रहे कोई नहीं पूछा। असम, गोवा,
कर्नाटका में हार क्या है? क्या सर
इनको
असम, गोवा
गोवा, गोवा के
याद ही नहीं।
हिंदी बेल्ट है क्या?
नॉर्थ ईस्ट के सात सीटों में,
अंदर सुनिए सुनिए, मैं बता रहा हूं सर, मैं बता रहा हूं, मैं बता रहा हूं गोवा, सुनिए सर, मैं बता देता हूं, गोवा में, गोवा में पिछली बार भी कांग्रेस के इन्होंने सारे के सारे एमएलए में से तोड़े, दो को छोड़ के सारे इनकी पार्टी में आ गए, ये नहीं जीतते वहां पर।
गुजरात हिंदी बेल्ट है क्या?
ये साउथ गोवा में चुनाव में नहीं लड़ते, जिनको गोवा का नहीं पता मैं बता देता हूं, गोवा दो हिस्सों में, नॉर्थ और साउथ में। साउथ गोवा में चुनाव ही नहीं लड़ते,
चलिए
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है,
ये हमेशा कांग्रेस के लेके और अपनी
मैं उत्तर दे दूं अगर आप कहें तो।
ठीक है, मैं अनुराग, अनुराग को चर्चा में लेके आता हूं, मैं अनुराग को चर्चा में
सरकार बनाते हैं। पिछली बार एमपी में कैसे बनाई इन्होंने?
सुनिए, एक बात और कह दूं फिर, हाँ, बस हमारी रिपोर्ट कार्ड दे रहे हैं।
लेके आता हूं। हाँ ठीक है, ठीक है, ठीक,
दिल्ली में लोकसभा 2014, 2019, 2014 में सात सीटें हैं, आया अंडा, और 2019 में आया अंडा, तो तीन अंडे पहले, दो अब पांच अंडों का ऑमलेट अरविंद केजरीवाल ने वहां बनाया। अरे दो बार नरेंद्र मोदी जी जीते, लोकसभा में इनकी है एक सीट। और मैं एक बात बहुत गंभीरता से कहता हूं, राजेंद्र गौतम, यहां सब मेरे भाई बहन बैठे हैं, उनकी इतनी हैसियत है, कहते हैं कि मंदिर में दलित महिलाओं का बलात्कार होता है और पीटे जाते हैं। अरे हिम्मत है तो अरविंद केजरीवाल से कहना किसी और धर्म के बारे में एक शब्द बोले तो ये कांग्रेसी बोलेंगे सरतन से जुदा, सरतन से जुदा, गुस्ताखे रसूल की एक ही सजा।
ठीक है, जवाब, जवाब ले लेते हैं।
ये हम लोग की सहिष्णुता है, ये हमारी सहिष्णुता है।
जी जी जी, अनुराग भदौरिया, अनुराग भदौरिया देना चाह रहे जी, दे, अनुराग भदौरिया, अनुराग भदौरिया, एक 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 अनुराग, अनुराग भदौरिया, बड़ा स्ट्रेट क्वेश्चन है आपको मेरा।
आइंदा कभी ये मत बोलना।
वैसे तो आप लोगों का गठबंधन हुआ नहीं मध्य प्रदेश के अंदर, राजस्थान के अंदर, छत्तीसगढ़ के अंदर, लेकिन ये जो भ्रष्टाचार का मामला आया उस पर गठबंधन हो गया। mahua moitra का सपोर्ट आप लोग भी कर रहे हैं?
चलिए एक बात का जवाब अभी बच्चे दे देंगे। इन्होंने बोला कि पार्लियामेंट की गरिमा जो गिराएगा उसको सजा मिलनी चाहिए, मैं इनके साथ खड़ा हूं। अब बताइए कि भारतीय जनता पार्टी का सांसद है एक रमेश बिधूड़ी, पार्लियामेंट में खड़े होकर गालियां दे रहा था, गालियां दे रहा था क्या सजा नहीं मिलनी चाहिए उसको? आप बताओ बच्चों, मिलनी चाहिए नहीं मिलनी चाहिए? क्या इन्होंने सजा दी उसे? सरेआम पार्लियामेंट के अंदर में राष्ट्र का अपमान कर रहा था, पार्लियामेंट का अपमान कर रहा था, देश का अपमान कर रहा था, संसदों का अपमान कर रहा था, लेकिन उसको इन्होंने प्रमोशन दे दिया। बोले वाह वाह क्या काम किया है, तुम्हें हम जाको जाओ तुमको राजस्थान में कुछ प्रभारी बना के भेजते हैं। ये भारतीय जनता पार्टी है जो बोलती हो करती कहां है। आप बार बार कहते हो पुतिन ने प्रधानमंत्री की तारीफ की, भूल जाते हो प्रधानमंत्री देश के हैं, हमारे हैं, इनके हैं, उनके हैं, सबके हैं। ये कैसे कहते हो प्रधानमंत्री भारतीय जनता पार्टी के हैं? देश के प्रधानमंत्री की तारीफ हुई है, हिंदुस्तान की तारीफ हुई है, और हिंदुस्तान की जब तारीफ होगी तो पूरे हिंदुस्तान के एक एक व्यक्ति की तारीफ होगी, चाहे वो विपक्ष का हो चाहे सत्ता पक्ष का हो। लेकिन ये भारतीय जनता पार्टी उसमें भी बांटना चाहती है, उसमें भी कहती है सत्ता पक्ष की तारीफ हो गई, विपक्ष की नहीं हुई। ये तो भाई पहली बार देखने को मिल रहा है। हिंदुस्तान को आप बांटना चाहते हो सत्ता पक्ष विपक्ष में, हिंदुस्तान की तारीफ होगी तो मैं कहूंगा तारीफ हुई है तो अच्छी बात है। तीसरी बात, आप बार बार नहीं नहीं बार बार इतना चौड़ा हो कि आप बोल रहे हो।
mahua moitra,
आपको याद है आठ करोड़ रुपया कहां मिले थे? bjp के घर में मिले थे कि नहीं मिले थे? उसके बारे में आप बोलोगे कि नहीं बोलोगे? नहीं बोलेंगे। पहलवान महिलाओं के ऊपर अन्याय हुआ था, किसके ऊपर आरोप लगा था? ये जवाब देंगे? किसके ऊपर? बच्चों बताओ किस पे आरोप लगा था? आज तक क्या किया इन्होंने, ये जानना चाहता है देश। ये वो लोग हैं जो अपनी बात छुपाना चाहते हैं, दूसरों पे डाल डाल के डाल डाल के डाल डाल के आपको गुमराह करते हैं और अपनी चीज को छुपा के बैठ जाते हैं। सहारा लेते हैं किसका? सोशल मीडिया का, अपने टीम का, IT team का सहारा लेके हमारे अंदर में वो वो नफरत की आग बोने वाला अगर कोई है तो भारतीय जनता पार्टी है।
मैं उत्तर दे दूं अब?
या कितनी बार इन्होंने बताइए, इतने लोग, तीन लोग बोल चुके, चौथे व्यक्ति खड़े, कितनी बार इन्होंने हिंदू मुस्लिम बोला? हर बार में इन्होंने हिंदू मुस्लिम की बात की। हिंदू हो चाहे मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, अगर आप पिछड़ा हो, सब हिंदुस्तानी है। आप क्यों अपने हिंदुस्तानी को भूल जाते हो?
नहीं नहीं, ये ये एक सेकेंड, नहीं नहीं, ये इस आपकी तकरीर पे
आप हमेशा इस बात में डिवाइड करना चाहते हो।
अब मैं उत्तर दे दूं?
पब्लिक तालियां बजाए, एक सेकंड, एक सेकंड, आपकी तकरीर पे पब्लिक तालियां बजाए, ये अच्छी बात है, लेकिन मेरा सवाल बहुत सीधा है, mahua moitra पे आपका क्या स्टैंड है? क्या पैसे लेकर सवाल पूछना भी आपके गठबंधन में जायज हो गया है?
सुन लीजिए, अब मैं जवाब दे रहा हूं, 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 जवाब दे रहा हूं।
200 करोड़ की 200 करोड़ कैश कैश मिलना भी जायज हो गया है? वहां पे आपको 8 करोड़ दिख रहे हैं जिसमें कार्रवाई हुई, 200 करोड़ पे क्या कहना है आपका? बोलिए जी, बोलिए।
आप बताइए, क्या एक सांसद उसको अपना रिप्लाई देने का उसको समय नहीं मिलना चाहिए? एक मिनट सुनिए, क्या कैश लिया दिया गया है? दिखाइए, दिखाइए आप कैश कहां लिया दिया गया है? आपने सिर्फ बोला है, आप बताइए किसने बोला कैश दिया गया?
बोला नहीं है, जिन्होंने दिया उन्होंने बोला भाई।
नहीं बोला है, बोला भी नहीं बोला है, झूठ
चलिए उत्तर।
ओके ओके, जवाब गौरव भाटिया।
झूठ है ये। ये सिर्फ, ये सिर्फ मैं बता रहा हूं, इनके छह, जब इन्होंने छह सांसद भारतीय जनता पार्टी के निकाले गए थे, जिन हमारे साथी आप पर, एक मिनट सुनिए, उसका वीडियो था, वीडियो कैश लेते जाते के वीडियो, मेरी बात पूरी होने दीजिए।
हम्म, एथिक्स, एक सेकंड गौरव, एक सेकंड, नहीं नहीं, आपको जानकारी नहीं है अनुराग जी, अनुराग आपको जानकारी नहीं है, एथिक्स कमेटी ने उनको भरपूर समय दिया था,
अरे उनको कोई जानकारी नहीं, आप समय
नहीं नहीं, क्या
उन्हें भरपूर
नष्ट कर रहे हैं।
नहीं नहीं, उन्होंने बोला कैश दिया था, किसने बोला कैश दिया था?
समय दिया था, उन्होंने उनको जवाब देना था, वो लड़के आ गई वहां से।
कैश दिया किसने बताया है? रिपोर्ट में कैश दिया हुआ किसने दिखाया बताइए आप।
ठीक है, आपने ये सवाल पूछा ना गौरव भाटिया,
अब मैं उत्तर दूं।
देखिए ऐसा है, साइकिल हो गई पंचर, इनके नेता है घन चक्कर, और इसीलिए अब देखिए आप बीच में बोला था मैं, देखा, अरे भैया तोता आया उड़ा दो, मैं बता रहा हूं आप कहां पड़े हो चक्कर में, तोते को लाते हो, ये उड़ता हुआ चला जाएगा बाहर, ये इसका क्या जाएगा
लो फिर वही बात, ये व्यक्तिगत हमला, साइकिल फलाना, और आपको पता नहीं होगा साइकिल पे बैठ के यहां तक पहुंचे हैं और फिर साइकिल पे जब मंजिल पहुंचे उतर के इधर खड़े हो गए, अब उतर के आ गए इधर, देखा मंजिल जब पहुंच गए कूद के इधर आ गए। कमाल है भाई,
अरे ठीक है, अभी
बताओ। कभी जेब में टमाटर, कभी तोता तोता तोता, ओ हाय बाय शाय बाय ठाए, ये ये डिबेट का स्तर है, है ये डिबेट का स्तर है
कमाल है भाई, यही तो बात है किसान, और क्या है।
अनुराग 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 जी, अनुराग जी, ऑडियंस ऑडियंस को एंटरटेन करना हमारा मतलब नहीं है।
अरे मैं एंटरटेन नहीं कर रहा हूं,
ये बताओ।
हम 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 एक तार्किक बहस हो जरूरी।
उन्होंने साइकिल की बात बताई तो मैंने याद दिलाया, मैं एंटरटेन नहीं कर रहा हूं।
आपने आप आप आपने होगा
अरे कॉमेडी सर्कस में भेजो भैया, टमाटर नींबू प्याज, यहाँ
अरे कॉमेडी नहीं है, साइकिल पे चल के आए इसलिए याद
नहीं, पर आज महुआ,
चलता फिरता दुकान आ रखा है,
दिलाया।
शुक्रवार को mahua moitra ने बोला कि ये संसद में आज चीरहरण किया गया है।
तो आप शांत कराइए। मैं पहले इनकी बात का उत्तर दूंगा।
जी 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 जी, mahua moitra की बात का भी जवाब।
देखिए हाँ, साइकिल गई टूट, जनता गई रूठ, और पंचर साइकिल में हवा नहीं है, वो दिखाई दे रहा, हवाइयां उड़ी हुई हैं।
देख रहे हो,
और क्यों उड़ी है मैं आपको बताता हूं। हिंदू के लिए, हिंदू के लिए स्वामी प्रसाद मौर्य को पहले लात मार के निकालो, जिसने कहा राम रामचरित मानस जलाएंगे, पहले निकालो उसे, उसके बाद बात करना हिंदू की।
जवाब दे दूं? अच्छा जवाब दे दूं, चलिए जवाब दे दूं।
चुप, बीच में चुप चुप, हाँ
शांत शांत, ये अनफेयर है, अनफेयर है। आप आपने बोला, आपने तीन मिनट बोला,
हाँ ठीक ठीक ठीक, मान गया मैं,
बिल्कुल चुप।
आपने दो बार ही बोला।
अरे मान गया प्रभु।
अब दूसरा, हाँ, तोता तोता उड़ जाएगा अभी भैया, पकड़ के रखना। दूसरा महिला के, अरे महिला का नाम कम से कम ये टूटी साइकिल वाले नाले बलात्कारी के लिए इनके अध्यक्ष ने बोला था लड़के हैं, लड़कों से गलती हो जाती है, और गायत्री प्रजापति जिसके ऊपर बलात्कार का मुकदमा चल रहा था, मेरी बहन ने लगाया था, उसको मंत्री बना दिया था। थूकते हैं लोग ऐसी समाजवादी पार्टी पे, और ये महिला की बात करेंगे। तीसरी बात, तीसरी बात पार्लियामेंट की, पार्लियामेंट की ये वो बात करेंगे।
अब जवाब दे दूं, जवाब दे दूं,
अरे पार्लियामेंट की गरिमा को तार तार किया किसने आपको मालूम है? इनके नेता आजम खान है। आप याद करिए रमा देवी जी, वो अध्यक्ष की कुर्सी पे बैठी थी और आजम खान उनसे बोले, मन करता है तेरी आंखों में देखता रहूं, हटे ही ना मेरी आंखें। और अखिलेश यादव ठाके मार रहे हैं। अरे आपकी माता या बहन वहां होती, खींच के थप्पड़ मारते, तब पता चलता। इसलिए पार्लियामेंट की गरिमा की बात ना करें। चौथी बात जो मैं कहने जा रहा हूं, इनका रिपोर्ट कार्ड भी लेके आया हूं बच्चों, आप सबको पता होना चाहिए।
अब जवाब दूंगा,
यहां पे ना कार्टून बनना बड़ा आसान है, जनता के बीच में जाके मेहनत करना बहुत मुश्किल है।
मर्यादित चर्चा करें। जी
और इनकी कितनी सीटें आई? एक तरफ पापी आप है तो टूटी साइकिल, मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, तेलंगाना सारों में आई अंडा। अब आप बताइए पोल्ट्री फार्म इधर भी खुलेगा, इधर भी खुलेगा, और नोटा से कम वोट आते हैं।
अब जवाब दे दें, अब जवाब दे दूं,
आपको मालूम है क्यों?
जवाब।
जनता जानती है वंशवादी है, ओबीसी की बात करते हैं। आप सवाल पूछिए, जब से पार्टी बनी है क्या यादव परिवार के बाहर का अध्यक्ष?
Welcome back viewers, आप देख रहे हैं वीकेंड का सबसे भरोसेमंद कार्यक्रम ये देश है हमारा। मैं आचार्य जी आपके
और
नहीं
पास आ रहा हूं।
कानून सबसे ऊपर है, मैं समझता हूं
नहीं नहीं, दस
अनुराग, अनुराग थर्टी सेकेंड,
बहुत सुखद है।
सेकंड का, दस सेकंड का, नहीं नहीं उन्होंने दस, हाँ देखिए इन्होंने बोला कि स्वामी प्रसाद मौर्य ने ऐसा कहा माँ लक्ष्मी के लिए।
तीस सेकंड, तीस सेकंड, then Acharya ji.
हमने कहा कि सुनिए माँ, हमने कहा जो उन्होंने कहा गलत काम, इसका समर्थन नहीं करते।
जनरल सेक्रेटरी बना दिया आपने, किसने कहा? अखिलेश यादव का एक बयान दिखा दीजिए, चुनौती है, चुनौती आप दीजिए।
सुनिए, जो एक मिनट सुनिए, अरे कहा मैंने कहा, मैं बोल रहा हूं, मैं अभी भी बोल रहा हूं, देखो अब अब चुप कराइए, अब ये तो कैसे नहीं होगा, अब चुप कराइए, मैं बोल रहा हूं।
स्वामी प्रसाद मौर्य को जनरल सेक्रेटरी बना दिया बयान देने के बाद, बयान
नहीं, पर ये बात,
अरे
देने के बाद
ये बात, ये बात किसने कही?
मैं बोल रहा हूं अपनी बात, मैं अपनी बात कह रहा हूं, मैं
आए कुछ भी आके
ये
अपनी बात,
आई टैप भाई छाए
बात किस, देखिए
मैं अपनी बात बोल लूं,
है, कुछ भी बोलेंगे।
इसी, इसी सनातन का श्राप लगा कि तीनों राज्यों के अंदर आपको नोटा से कम वोट मिल गए।
अब मैं बोल लूं, अब मैं अपनी बात कह लूं। अच्छा अच्छा बोलने का, बोलने का
चुनौती है, कहिए वो दिखा दे बयान।
जी जी जी,
अखिलेश यादव ने कहा
राइट है कि नहीं?
हाँ, बोलने का राइट है,
देखिए देखिए
गलत बोला।
बोलने का राइट है। दस सेकंड, दस सेकंड, दस सेकंड।
इन्होंने बोला, मैं इनसे पूछना चाहता हूं, ये ऐसे करके खड़ी थी भारतीय जनता पार्टी, ऐसे खड़ी थी, एक सांसद पार्लियामेंट के अंदर में प्रभु राम के बारे में क्या बोला था, मैं उसको शब्द बोलना ही नहीं चाहता।
तीस सेकेंड आप मुझसे ना पूछिए, उत्तर आप दीजिए।
वो bjp में आ, सुनिए, वो bjp में आया तो बोले आओ आओ आओ, तुमने अच्छा काम किया था पार्लियामेंट में, प्रभु राम का अपमान किया था, इनको अपनी पार्टी में ले लिया।
आपकी पार्टी में थे वो, हाँ आपकी पार्टी में, किसकी पार्टी में थे? इनकी पार्टी में थे। जिनकी ये बात कर रहे हो इनकी पार्टी में थे तब।
और इन्हीं के इन्हीं के इन्हीं के संजय निषाद कहते हैं प्रभु राम दशरथ के बेटे नहीं थे, इनके यहाँ मंत्री हैं।
ये लीजिए, उल्टा पड़ गया।
बोलिए आप हटाएंगे कब हटाएंगे उनको बताइए, आप बताइए कब हटाएंगे।
मैं उत्तर दूं?
आप बात करेंगे, आप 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 हर तरह दो रास्ते चलना चाहते हैं, आप एक तरफ आईना दिखाते हैं, दूसरी तरफ आईना छुपाते हो, आईना जेब में लिए रहते हैं,
अरे मैं उत्तर देता हूं आपका।
अच्छा, एक, एक,
आईना देखेंगे।
जब इनको आईना दिखाने का टाइम होता है जेब में छुपा लेते हैं, नहीं दिखाऊंगा नहीं दिखाऊंगा, दूसरे के लिए घूमते रहते हैं ऐसे ऐसे।
अरे, ए, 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 एक अच्छा, अच्छा, एक, अच्छा, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, मैं एक डिस्कशन को लेके आता हूं।
कमाल है भाई।
देखिए, ये तीन राज्यों में जो bjp की जीत हुई, आपको अभी भी लगता है कांग्रेस चालू पार्टी है? जो अखिलेश जी ने बोला उसको आप एग्री करते हैं या डिसएग्री करते हैं? क्योंकि अखिलेश यादव ने बोला कांग्रेस चालू पार्टी है, आप क्या मानते हैं?
देखिए एक देखिए
अखिलेश जी की बात से एग्रीमेंट है या डिसएग्रीमेंट है?
देखिए इंडिया गठबंधन में मजबूत नेता हैं, आवाज है उनकी, इनके यहाँ मजबूर नेता हैं, एक नेता बाद बाकी सब मजबूर। जी सर, साहब साहब साहब, मैं कहता हूं मजबूर, इनके यहाँ मजबूर, bjp में मजबूर नेता है, एक नेता के अलावा हमारे यहाँ नेताओं में आवाज है, आंतरिक लोकतंत्र है, आप किसी के बारे में बोल सकते हो, आप किसी से आर्गू कर सकते
अरे इनकी इनकी पार्टी चालू है, इनकी पार्टी चालू है जी।
अरे हार क्यों जाते हो, साइकिल पंचर क्यों हो जाती है ये बताओ।
हो, यही लोकतंत्र है, यही लोकतंत्र है, और आप लोकतंत्र को नहीं मानते।
अच्छा, ये लोग अब ठीक है।
उसी आग में साइकिल का टायर जल जाता है,
गौरव भाटिया शांत, आचार्य जी, आचार्य जी का
फिर साइकिल का टायर।
गद्दी जल जाती है।
मौका है, मेरा निवेदन है शांत, आचार्य जी किसी के बीच में नहीं बोलते। आचार्य जी आपसे मेरा सवाल है, चालू पार्टी, वो कहते हैं कि आंतरिक आंतरिक लोकतंत्र है तो इसलिए चालू पार्टी चलता है,
देखिए अमित जी, हमारी पार्टी तो महात्मा गांधी के रास्ते पे चलती है। गांधी जी कहते थे कोई एक थप्पड़ मारे दूसरा गाल उसकी तरफ कर दो। तो हमें तो समाजवादी पार्टी वाले भी गाली दे रहे हैं, आम आदमी पार्टी भी गाली दे रहे हैं, लेकिन हमारी मजबूरी, हम इनके साथ हैं। अब हम जाएं कहाँ?
किनके?
बीजे बी
इनके
आम आदमी पार्टी की बात है।
bjp bjp वाले भी हमें कोसते रहते हैं और ये भी कोसते रहते हैं, लेकिन फिर भी हम चाहते हैं कि ये देश सही दिशा में जाना चाहिए। अब इन्होंने गौरव भाटिया जी ने चक्की पीसिंग,
मुझे एक डायलॉग याद आ रहा है कि हम जाए तो जाए कहां, करे तो करे क्या।
नहीं नहीं नहीं, वो डायलॉग नहीं है, वो हमारा दर्द है कि जाएं तो जाएं कहाँ, समझेगा कौन यहाँ, दर्द भरे दिल की ज़बान, जाएं तो जाएं कहाँ।
जी,
बड़ा भारी दर्द है हमारा। और गौरव जी ने, अब दर्द को कुरे दो मत, नहीं और बढ़ जाएगा,
दर्द क्यों है ये?
मत करो।
ठीक है।
अभी भाई बरनोल हो तो दे दो, बच्चों लगा दे, बहुत जले
हाँ, जख्म को, जख्म को, जख्म,
जी
हुए हैं अंदर से
जख्म को मत कुरे दो।
जी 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 जी
समाजवादी पार्टी की आग से।
अब, अब गौरव भाटिया जी ने एक चक्की पीसिंग का जिक्र किया था, तो जिसके लिए चक्की पीसिंग का जिक्र किया था महाराष्ट्र में, वो आज इनके डिप्टी चीफ मिनिस्टर, हाँ अब वो हमारे डिप्टी चीफ मिनिस्टर बने।
अजीत पवार
अब सवाल इस बात का है, ये विपक्ष को बताते हैं लंका, इनका बजरा डंका, लेकिन देश भटक जाएगा, मेरी है ये आशंका।
जी।
हाँ।
अब मैं और क्या कहूं,
और इनको क्या बोलेंगे?
मैं उत्तर दे दूं,
मैंने कह दिया हमारी मजबूरी है।
हम सब हिंदुस्तानी हैं, कमाल की बात कर रहे हो।
इनकी पार्टी चालू है?
नहीं नहीं, मैं कह रहा हूं सब हिंदुस्तानी है, हमारे मतभेद हो सकते हैं, मनभेद नहीं है।
इनकी पार्टी चालू है कि नहीं है? आपकी पार्टी चालू है?
मतभेद हो सकते हैं, मनभेद नहीं है। हमारी किसी से बात हो सकती है, दो दो टूक बात हो सकती है, लेकिन इससे मतलब है कि हमारे मनभेद हो जाएंगे, ऐसा नहीं हो
अरे ठीक ठीक ठीक
देख,
अरे ठीक है, जवाब आपकी पार्टी
सकता।
देखिए, देखिए, जब जब समाजवादी पार्टी को या रीजनल पार्टीज को कांग्रेस की ज़रूरत पड़ी है, कांग्रेस ने उनका समर्थन किया है।
चालू है?
लेकिन अफसोस की बात यह है, जब जब विपक्ष रीजनल पार्टियां पावर में आती हैं तो वो अपना निशाना जो है bjp से ज़्यादा कांग्रेस पे साधती हैं। इसका मलाल है। जब अखिलेश जी ने ये कहा कि कांग्रेस चालू पार्टी है, अखिलेश जी ने कहा कांग्रेस धोखेबाज पार्टी है, और अखिलेश जी ने यहाँ तक कह दिया कि कांग्रेस और भाजपा मिले हुए हैं, तो पीड़ा तो होनी स्वाभाविक है, पीड़ा होना स्वाभाविक।
सही में कहा, बहुत गलत कहा आचार्य जी, बहुत गलत कहा।
देखिए देखिए आचार्य जी, हम तो हम तो मध्य प्रदेश में गए थे भारतीय जनता पार्टी को हराने के लिए।
एक सेकंड अब
हमने कहा कांग्रेस से आओ मिलके, दोनों मिलके हराते हैं। बट कमलनाथ जी को उनको लग रहा था कि हम अकेले भारतीय जनता पार्टी को हरा देंगे, हमारा साथ ही नहीं लिया। तो हमें यही लगा ना कि आप मेरे साथ मिलके नहीं लड़ना चाहते, इसके मतलब आपके मन में कुछ ना कुछ चल रहा है, क्योंकि हमें साथ लेते तो एक के कोई ग्यारह होते तो bjp को आसानी से हरा सकते थे। तो हमें तो शंका होगी, जब शंका होगी तो बात होगी।
देखिए, हमारे जो भदौरिया जी हैं बहुत ही विद्वान प्रवक्ता हैं, इन्होंने ठीक कहा कि ये मध्य प्रदेश में गए थे bjp को हराना, हरा दी कांग्रेस।
अब कमाल है।
अच्छा, और एक एक आपका वोट शेयर कितना है मध्य प्रदेश के अंदर? एक सेकंड, आपका वोट शेयर कितना है? नहीं नहीं नहीं, एक चीज नहीं, जो सवाल पूछा व्यूअर्स, जो सवाल पूछा उसका जवाब मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए?
देखिए एक चीज याद रखिए, एक एक चीज याद रखिए, एक चीज याद रखिए, सुने नहीं, नहीं सवाल का जवाब, अरे उसी का जवाब दे रहा हूं।
हाँ या ना में बोलिए आप लोग, जो सवाल पूछा उसका जवाब मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए?
हाँ बिल्कुल मिलेगा।
मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए? मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए?
अरे तो इधर से देंगे ना।
अनुराग भदौरिया, सवाल पूछा गया, आपका वोट शेयर कितना आया है मध्य प्रदेश के अंदर?
अच्छा जवाब दे रहा हूं, जवाब दे रहा हूं। देखिए सुन लीजिए, अरे सुन तो लीजिए, सुन तो लीजिए।
एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, अभी दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, दूध का दूध पानी का पानी।
मैं एक सेकंड, एक, बिल्कुल बिल्कुल,
देखो एक होता है one plus one equal to two, एक होता है भाइयों आप जानते हो एक के साथ एक आ जाए तो ग्यारह, हम ग्यारह बनाने वाले लोग हैं, आप ये bjp दो बनाने वाले लोग हैं।
एक और एक दो ही होता है, एक और एक, नौ दो ग्यारह होता है,
तो हमने कहा कांग्रेस आओ हम ग्यारह बनाते हैं, तो ग्यारह बनाने की बात समाजवादी ग्यारह बनाते हैं,
एक एक ए, जी जी, अब मैं जो कि व्यूअर्स, मैं कहता हूं एक और एक दो ही होता है, एक और एक ग्यारह नहीं होता।
एक और एक साथ में ग्यारह भी होता है।
इस चक्कर में, इस चक्कर में, इस चक्कर में मत पड़िएगा। और नौ दो ग्यारह होता है, नौ और दो को जोड़ेंगे तो ग्यारह होता है।
इस चक्कर में मत पड़ेगा। अब मैं कह रहा हूं समाजवादी पार्टी का वोट भी प्लस कर लेते हैं, उम्मीद कर लेते हैं आम आदमी पार्टी भी आपके साथ आ जाती है, दोनों का वोट प्लस कर लेते हैं, प्लस कांग्रेस का मध्य प्रदेश में भी वोट प्लस कर लेते हैं, तब भी क्या होता है bjp का 50 परसेंट से ज्यादा वोट शेयर है। कहां से?
ऐसा नहीं होता है, फिर माहौल अलग होता है।
श्रीलंका से सपोर्ट लेते हैं इसके बाद।
अमीर जी, अमीर जी माहौल अलग होता है, अमीर जी माहौल अलग होता है, फिर माहौल से वोट बनता है, फिर एक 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 नहीं नहीं एक माहौल बनता है, एक वेव बनती है कि सब एक साथ खड़े हैं तो वोट परसेंटेज अपने आप बढ़ जाता है।
नहीं, ये सच्चाई है, श्रीलंका से सपोर्ट लेते हैं इसके बाद। आपने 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 सपा यूपी में सपा बसपा राष्ट्रीय लोक दल का गठबंधन हुआ, उसके बाद चुनाव हार गए ये लोकसभा का।
कमाल।
मैं मैं दो तीन बातें मैं दो तीन बातें रखना चाहता हूं।
एमएलए साहब कुछ कहना चाह रहे हैं, दस सेकेंड।
पहले तो जो
एक और एक, एक और एक दो होता है, एक और एक ग्यारह होता है, बताइए।
नहीं, राजनीति में एक और एक 111 भी हो सकते हैं और एक और एक जमा होकर जीरो भी हो सकते हैं। दूसरी बात जो आपने कहा, आप पूछ सकते हैं, मेरे मेरे सारे साथी आपको बता देंगे। दूसरी बात आपने कहा कि राजेंद्र पाल गौतम जी ने कोई स्टेटमेंट दी, अनफॉर्चुनेटली मेरे को जी तो मुझे आ, आ, उस स्टेटमेंट का तो नहीं पता है, लेकिन फिर भी जो भी अगर किसी भी धर्म के खिलाफ कोई भी स्टेटमेंट कोई भी देता है, मेरी पार्टी मैं उसका पूरी तरीके से विरोध करते हैं।
गौर, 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 गौरव जी ने कहा
मैं आपके सामने बोल रहा हूं।
तो बाहर करिए ऐसे विधायक को।
देखिए, विधायक को ऐसे बाहर नहीं किया जाता। हमारे पास में इनके वाला सिस्टम नहीं है कि कमेटी इसीलिए बना ली जाए कि किसी को बाहर करना है, हम ऐसे नहीं करते हैं। दूसरी बात यह है कि ये इतना ज्यादा गाना गाते हैं, ये सारे लोग बैठे हैं, आप भी बैठे हो, हम मोटे तौर पर राम को मानने वाले लोग हैं, ठीक है सर। नहीं भी मानोगे तो मरने के बाद में राम नाम सत्य सभी का हो जाता है, होता है, कोई इससे बच तो नहीं सकता। मुझे बिल्कुल होगा सर, बिल्कुल होगा, अच्छा है, सबका ही होगा, नहीं नहीं
आपका भी होगा, आप आप पार्टी का।
सभी का, सभी का, सभी का होगा।
सबका होगा, सबका होगा सर। कोई दुनिया में आया उसका जाना निश्चित है। इतने घमंड की बात क्या राम कभी कर सकते थे? ये घमंड की बात रावण करते हैं, जैसे ये बोलते हैं बार बार। ये ये राम की भाषा नहीं है, राम मर्यादा मर्यादाओं के राम है।
जी जी, ये राम की भाषा नहीं है, रावण की भाषा है।
ये जो बातें करते हैं ये रावण की भाषा है। बार बार इस तरह के दिखाना में पता नहीं क्या है।
रावण रा, ये अहंकार रावण का अहंकार है।
देखिए, पहले तो मैं इनका आभार व्यक्त करूंगा, इन्होंने ऐसे हाथ करके उंगली दिखाते हुए कहा कि रावण की भाषा है, और जो हमारे देश के प्रधानमंत्री के लिए कहे मोदी तेरी कब्र खुदेगी, जो कहे चौकीदार चोर है और सर्वोच्च न्यायालय में कान पकड़ के कहे I am sorry मुझसे गलती से मिस्टेक हो गया है, तो बिल्कुल मैं कहूंगा रावण का अहंकार है। और देखिए, आपने बहुत पते की बात उठाई, मैं तो आंकड़े लेके आया हूं, तैयारी से आया हूं, ये नहीं कि विज्ञान का पेपर है और गणित का उत्तर आ रहा है क्योंकि लिख के लाए हैं और रटा रटा।
जवाब जवाब जवाब।
देखिए, यहां पे अगर आप कांग्रेस के, आपके और सपा के सबके वोट जोड़ दीजिए तो ये इकतालीस पॉइंट पांच प्रतिशत पे पहुंचते हैं मध्य प्रदेश में। हमारे अकेले के वोट आए हैं अड़तालीस पॉइंट पांच प्रतिशत, मतलब तब भी इनसे सात प्रतिशत से ज्यादा। ये क्या दिखाता है? ये दिखाता है, जैसे अर्ज किया है ना, अकेले ही चला था जानिबे मंजिल, लोग आते गए कारवां बनता गया। और मोदी जी की शान में जो जनता कह रही है, आदमी वो नहीं जो हवा के साथ चल दे, आदमी वो है जो हवा का रुख बदल दे, जैसे नरेंद्र मोदी जी ने बदला है। दूसरी बड़ी बात मैं बताऊंगा, वो
लेकिन क्या ये क्या ये अहंकार है कि हम किसी के साथ नहीं हैं और हम चुनाव जीतते चले जाएंगे? क्योंकि अब मैं आपको बता रहा हूं, जीत आपकी जीत का इंपैक्ट ये हो रहा है, सबको रियलाइज हो रहा है कि अगर साथ नहीं आएंगे तो समाप्त हो जाएंगे, और अगर सब साथ आएंगे तो क्या मोदी हार जाएंगे?
हाँ, देखिए, 40 दगे कारतूस इकट्ठे हो जाएं और जब जंग होगी और चलाओगे तो आवाज आएगी फुस, वही ये 40 कारतूस हैं।
नहीं, पर आप पंजाब में दगा कारतूस कहां है?
तो सुनिए, मैं बात पूरी हो जाए,
टीएमसी बंगाल में दगा कारतूस कहां है? एक सेकेंड, एक सेकेंड। सपा उत्तर प्रदेश में दगा कारतूस कहां है? और कांग्रेस, कांग्रेस साउथ में दगा कारतूस कहां है?
उत्तर देने दीजिए, उत्तर देने दीजिए। आप चले गए रूट के, मैंने जरा, अरे आप, आप ना बोलेंगे झूठ ना आप जाएंगे रूट।
हाँ ना, रूठा नहीं, रूठा नहीं, माइक आपके पास है।
आप पहले मेरी बात सुनेंगे।
ना ना, हम तो रूठे ना सर, हम क्यों रूठेंगे आपसे?
हाँ सुनिए, कौन दगा कारतूस आप मुझे बताइए।
जी जी।
2014 सपा ने क्या किया, कितनी सीटें आई? 5 सीटें आई, 5, ठीक है। 2019 कितनी सीटें आई सपा की? 5। भाजपा की आई 73 और 64 सीटें। 2017 में फिर से इन्होंने गठबंधन किया, 1 + 1, अरे हो गया 1 - 1 0, और इनकी सीटें कितनी आई? 52। 2022 में फिर से योगी आदित्यनाथ जी मुख्यमंत्री बने, डंके की चोट पे दोबारा आए, फिर से साइकिल हुई पंचर।
मैं जवाब दे दूं,
क्या दिखाता है?
मैं बोलूं,
ये दगे कारतूस हैं। और वजह क्या है? तुष्टिकरण की राजनीति, भ्रष्टाचार और वंशवाद। जो परिवार अपने परिवार के बाहर का अध्यक्ष ना दे पाए, वो बड़ा दिल दिखा के जो
मैं जवाब दे दूं,
पर कांग्रेस ने तो दिया,
हमारे युवा हैं उनको
मैं जवाब दे दूं,
मल्लिकार्जुन खड़गे,
क्या देगा, बताइए आप मुझे।
जवाब दे दूं, जवाब दे दूं, जवाब दे दूं,
मल्लिकार्जुन खड़गे कांग्रेस ने दिया।
नहीं, कांग्रेस 30 साल तक सोनिया गांधी और राहुल गांधी रहे, अंतरिम अध्यक्ष 3 साल
अमित जी जवाब दे दूं, अमित जी जवाब दे दूं,
आप फंस जाएंगे इस चर्चा में, आपके यहां नहीं आया बाहर से अभी तक
रहा।
क्या
अध्यक्ष, आप फंस जाएंगे इस
हाँ,
नहीं
चर्चा में अध्यक्ष वाली में।
तो तभी आपको बचा रहे हैं, ये समझ ही नहीं पा रहे हैं।
नहीं, अरे समाजवादी कहीं फंसते हैं क्या? समाजवादी तो इनकी बात करेंगे महंगाई बेरोजगारी की, जिसपे बोली नहीं इतने देर से।
नहीं, पर चर्चा का विषय नहीं है।
सत्ता बनाई, सत्ता बनाई, सत्ता बनाई, सत्ता बनाई, जनता को क्या दिया?
ये लो, क्या हो गया?
सत्ता तो आपने बनाई, जनता बेचारी इंतजार कर रही है, जनता को आप
अरे पर जनता इन्हीं को सत्ता दे रही है वापस लौटकर।
ये सजा देती है जनता, ये, ये कर
रोजगार कब दोगे, महंगाई कब कम करोगे, किसानों की इनकम दुगनी कब होगी, महिलाओं की समस्या का समाधान कब होगा?
अनुराग भाई, अनुराग भाई, अनुराग भाई, आपका आखिरी, आपका आखिरी,
सत्ता बनाई, सत्ता बनाई, सत्ता बनाई, सत्ता बनाई, जनता का क्या?
भैया, भैया जनरेटर बंद कर दो भैया, बहुत प्रदूषण हो गया है, जनरेटर बंद कर दो।
कमाल की बात है, सत्ता बनाई, सत्ता बनाई, सत्ता बनाई।
मैं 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 देखिए, देखिए बड़ी सीरियस पॉलिटिकल डिबेट हो रही है।
क्या बोलते हैं मतलब।
देखिए आचार्य जी, गुरुवार को आपने मेरे कार्यक्रम में एक आह्वान किया और आपने बोला कि बीआरएस को भी साथ ले लिया जाए, मायावती जी को भी साथ ले लिया जाए, ओवैसी को भी साथ लिया जाए और शिरोमणि अकाली दल को भी साथ लिया जाए, तब तो मोदी को हराने के हम करीब पहुंचेंगे। Are you serious about this?
100% I am very much serious about it.
Why? ये बड़ी स्टेटमेंट है अपने आप में।
देखिए, जब जब कभी बड़ा लक्ष्य साधना होता है तो फिर छोटे मोटे मतभेदों को दूर करना पड़ता है।
आप प्रियंका जी के एडवाइजर भी हैं, इसलिए मैं बोल रहा हूं आप
अगर इंडिया गठबंधन वाकई सीरियस है तो फिर bjp के विरोध करने वाले सभी दलों को साथ आना चाहिए, इसमें तो कोई रॉकेट साइंस है ही नहीं।
जी।
अब सवाल इस बात का है कि हम इन्हें तो साथ लेंगे, इन्हें साथ लेंगे, लेकिन चार पांच जो और दल हैं जिसमें बहन मायावती जी हैं, उनसे भी बात करनी चाहिए। मैं तो कह रहा हूँ ओवैसी साहब से भी बात करनी चाहिए, मैं तो कह रहा हूँ केसीआर से भी बात करनी चाहिए, मैं तो कह रहा हूँ जगन रेड्डी से बात करनी चाहिए। अब हम सवाल इस बात का है कि आम आदमी पार्टी कांग्रेस को गाली देगी, समाजवादी पार्टी कांग्रेस को गाली देगी, कांग्रेस समाजवादी पार्टी को गाली देगी, तो फिर जनता में इसका मैसेज ठीक नहीं जाएगा। मैं बहुत गंभीरता से बात कर रहा हूँ।
मैं बिल्कुल, बिल्कुल, जी।
अगर एक पाँच सेकेंड, अगर bjp को हराना है सबको तो फिर अपने छोटे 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 मोटे मतभेद खत्म करके और सबको एक झंडे के नीचे आना पड़ेगा और पूरे देश में कांग्रेस के नेतृत्व के साथ चल करके ही bjp को हराया जा सकता, अदरवाइज नहीं हराया जा सकता।
जी। जी, कांग्रेस कांग्रेस के नेतृत्व के चलते आम आदमी पार्टी और अकाली दल साथ में आ सकते हैं?
देखिए, ये तो अकाली दल बता पाएगा वो साथ में आ सकते हैं नहीं आ सकते हैं।
आप तैयार हैं लेने के लिए
हम तो पॉजिटिव रहे हैं इस अलायंस को लेके, हमने तो कभी मना करा नहीं है।
अकाली दल के साथ भी?
मेरा नहीं, अब अकाली, ये तो अकाली दल बताएंगे ना, पहले अकाली दल से बात तो आनी चाहिए, कोई एक तो शुरुआत तो करे।
पर आम आदमी पार्टी तैयार है?
ये तो हमारा फिर नेतृत्व तैयार कर लेगा, जब एक कमेटी बैठेगी, समिति बैठेगी तो देखेंगे। मेरा ये कहना है कि बंगाल में ही है नहीं, दिल्ली में ना कोई पूछ नहीं रहा, सात जन्मों में नहीं आने वाले। आप कह रहे हो कि बहुत बड़ी पार्टी, अकेले मोदी जी पता नहीं क्या कर रहे हैं, कहां कर रहे हैं, क्या है मोदी जी का रिपोर्ट कार्ड?
ठीक है, नहीं कोई कोई रिपोर्ट कह रहे हैं कि आपका कुछ कंट्रीब्यूशन नहीं है, आप जीरो हैं और आप कैसे अपने
मैं जीरो किसी को नहीं कहता साहब, हम राम को मानने वाले लोग हैं, हम जीरो नहीं कह रहे, इनकी तरह घमंड नहीं है हमें।
जी
हम ये कह रहे हैं ये राजनीति है, लोग लड़ेंगे, हारेंगे भी, जीतेंगे भी, हम अपने मुद्दों पे खड़े हुए हैं।
जी ठीक ठीक है, आपने बोला, आपने बोला, ओके। गौरव भाटिया जवाब, गौरव भाटिया जवाब, विधायक साहब की बात का जवाब।
देखिए आज पूरी चर्चा का जो फ्लेवर है वो यही है। मुझे याद आ गया किसी ने चुनाव में कह दिया था आदरणीय प्रधानमंत्री जी के लिए पनौती, पूरे देश को पता चल गया पनौती कौन है। और ना मैं गिरा ना मेरी उम्मीदों के मीनार गिरे, मुझे गिराने में कई लोग सौ सौ बार गिरे, और ये गिरते रहेंगे, ये गिरे हुए लोग हैं।
अनुराग भदौरिया, ये जो पूरा अलायंस का चक्कर चला रहे हैं आचार्य जी, जिसमें बहुजन समाज पार्टी को भी लेना चाहते हैं, आप ओके हैं इसके लिए? क्योंकि पिछली बार आपने गठबंधन तो किया था लेकिन बीएसपी की सीटें दस आई थी, आपकी हैसियत पांच की पांच की रही।
मैं कह रहा हूं कि हम राष्ट्र के मुद्दों पे, राष्ट्र के सबसे बड़ा है, किसी भी दल से किसी भी व्यक्ति से राष्ट्र सबसे बड़ा है।
ओह अच्छा अच्छा अच्छा,
जिस राष्ट्र की ये बात नहीं करते, हम राष्ट्र के साथ खड़े हैं और राष्ट्र को इस समय जरूरत है, राष्ट्र को इसमें जरूरत है।
अच्छा, मध्य प्रदेश में कांग्रेस कांग्रेस को आपने निपटा दिया, राष्ट्र के साथ नहीं थे आप,
एक मिनट सुनिए, एक मिनट सुनिए, लोकसभा में, लोकसभा में, लोकसभा में देश को अभी राष्ट्र की जरूरत है, राष्ट्र को अभी जरूरत है कि विपक्ष की सरकार बने।
ओहो
जिस तरह से सत्ता पक्ष मनमानी कर रहा है, जिससे सत्ता पक्ष आकुंश, आ, आकुं, उसके पास लगाम छूट गई है, वो किसी के कंट्रोल में नहीं आ रहा है, कभी भी जनता के मुद्दों पर
समझ लो, समझ भूल गए बेचारे।
मतलब जीत कंट्रोल में नहीं आ रही कि
चर्चा नहीं कर रहा है। नहीं नहीं, वो आ, उसके ना निरंकुश हो, निरंकुश हो चुका है।
निरंकुश कैसे?
एक उस, अरे भाई वो बात ही नहीं करता जनता के मुद्दों पे, वो बात करता है सत्ता के
ओहो
तो जनता जीता क्यों रही है?
मुद्दों। एक मिनट, सत्ता में वो जीतना हारना अलग चीज होती है।
जनता जीता क्यों रही है? क्यों?
क्या अच्छा बता, ऐसे
ओहो
अरे लोकतंत्र में क्या है?
सुना मेरी, अरे अरे सुन तो लो, अरे फिर भाग गए यार, फिर भाग लिए।
एक सेकेंड, एक सेकेंड, जीतना हारना लोकतंत्र में आपका अधिकार वोट ही होता है।
लोकतंत्र में अधिकार तो होता है, बात भी रखो और ये भी रखो, लेकिन आपके नेता जो है ऐसा ऐसा बोलते हैं तो बात रखने का मत नहीं करता। हाँ, हम जवाब देते हैं तो अपने वोट के मतों से देते हैं।
जी जी, ये पब्लिक बोल रही है, और कोई कुछ कहना चाहता है? मैं पीछे आता हूं। इन्होंने बोला कि लोकतंत्र के अंदर, अनुराग भदौरिया ने बोला कि लोकतंत्र में कैसे अपनी बात रखी जाएगी, लोकतंत्र में वोट से अपनी बात रखी जाती है।
सर, लोकतंत्र में वोट से अपनी बात रखी जाती है, लेकिन भारत माता को गलत कहने का, अनाप शनाप कहने का अधिकार किसी को भी नहीं होता।
ये है देश का युवा। अब आप बताइए, आपकी बात,
सर मेरा यही सवाल है कि सर ने बहुत बात करी रिपोर्ट रिपोर्ट कार्ड दिखाने की, रिपोर्ट कार्ड दिखाने की। आप आप ये बताएं कि 2014 के बाद आईआईटी और आईआईएम में इन्होंने क्या किया?
आप विधायक ने
हमें तो काम से मतलब, हमें चुनाव से मतलब है ही नहीं।
आ, ये पॉइंट है पब्लिक का।
इतनी देर से माइक हिला रहा हूं, यही मैं बोलना चाह रहा था कि भैया रोजगार पे बात हो जाए, डेवलपमेंट पे बात हो जाए।
अब देखिए देखिए सभी मुद्दे की बात है, हम तो सबके मुद्दे की बात लेके आते हैं, लेकिन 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 मैं उत्तर लूंगा आचार्य जी, आखिरी दौर है। आपने आपने एक बड़ा पॉलिटिकल लकीर खींचने की कोशिश करी, क्या आपको लगता है कि मोदी फैक्टर है कि नहीं है?
अरे मैं तो रह गया जवाब देते देते।
क्या आपको लगता है कि मोदी के लिए जैसा बोला जाता है आपके आ, कि मोदी कोई फैक्टर नहीं है, क्या do you really mean it politically? क्योंकि आप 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 एक आपने लंबे अरसे से पॉलिटिक्स करी है, you are student of politics, your take on this.
Amish, राजनीति में रहने का मतलब ये नहीं है कि हर वक्त झूठ ही बोलना ज़रूरी है। मोदी ही फैक्टर है, मोद-, मोदी ही फैक्टर है।
आप कहते हैं मोदी ही फैक्टर है,
हमारे पास भी जब पंडित नेहरू थे, इंदिरा गांधी थी, राजीव गांधी थे, हम भी खूब जीतते थे। और, और सुनिए, आम आदमी पार्टी में, लिसन, आम आदमी पार्टी में अरविंद केजरीवाल फैक्टर हैं और ऐसे ही समाजवादी में भी फैक्टर्स हैं, टीएमसी में ममता बनर्जी फैक्टर हैं।
अब राहुल गांधी है,
इस देश में फेस का बहुत बड़ा रोल है। अब सवाल उठता है कि आप अगर सब मिलकर के नरेंद्र मोदी जी को हराना चाहते हैं तो भाई जब आप महबूबा मुफ्ती जी को साथ ले सकते हैं, बदरुद्दीन अजमल साहब को साथ ले सकते हैं, है ना, तो फिर आप ओवैसी को साथ क्यों नहीं ले सकते? एक बड़ा सवाल। दूसरा सवाल है कि जगन रेड्डी से बात क्यों नहीं कर सकते? तीसरा सवाल, आप, अ, नवीन पटनायक के बिना आप जो लोग ऐसे हैं केसीआर वगैरह, ठीक है, जब राज्य का चुनाव हुआ तो हम एक दूसरे के खिलाफ लड़े, लेकिन मैं तो कहना चाहता हूं केसीआर से भी बात की जाए।
पर केसीआर को हराया भी आपने, अभी तो मुख्यमंत्री हराया,
और अरे तो हराया तो आ, एक मिनट, आम आदमी पार्टी ने हमें हराया तो हम इनके साथ नहीं दे रहे हैं क्या? जब इंडिया गठबंधन में आम आदमी पार्टी है, समाजवादी पार्टी ने मध्य प्रदेश में हम हराया, हम इनके साथ नहीं दे रहे हैं क्या? ये कौन सा तरीका हो गया?
आपको कहां हराया? इनका तो नोटा से भी कम वोट निकला।
एक सेकेंड, एक सेकेंड, वो छोड़िए, एक परसेप्शन बनता है।
जी
बहन मायावती जी के साथ लिए बिना, उनको साथ लिए बिना उत्तर प्रदेश में हम कैसे गठबंधन बना लेंगे? ये एक बड़े सवाल हैं। ये कोई ऐसा नहीं है कि अगर मैं कह दूं उन्होंने ताली बजा दी, वो कह दें हम ताली बजा दें।
जी,
ये एक बड़ा सवाल है।
बहुत बड़ा सवाल है, बहुत बड़ा सवाल है।
अगर हम, अगर हम बड़ा लक्ष्य, बड़ा लक्ष्य, बड़ा लक्ष्य पाना चाहते हैं तो हमें अपने मतभेद भुला करके एक होना पड़ेगा।
अनु, अनुराग दस सेकंड, बहुजन समाज पार्टी के अनुराग भदौरिया, बहुजन समाज पार्टी को आप साथ लेंगे कि नहीं लेंगे?
हाँ, हाँ, दस सेकेंड देखिए, दस सेकंड दे दीजिए, मेरी बात आधी लेके भाग गए थे आप।
हाँ दस सेकंड, दस सेकंड, आप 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 इधर उधर की बात मत करिएगा, सवाल का जवाब दीजिएगा।
मैंने बात ही नहीं बोली, आप आधी लेके भाग गए। मैंने कहा जीतना हारना अलग बात होती है, लेकिन जनता से जो आप वादे करते हो वो आपको पूरा करना होता है, क्योंकि आप बार बार जनता से वादे तो करते हो, वोट भी ले लेते हो, फिर जनता को रिटर्न में क्या देते हो? फिर वादे, फिर जनता वोट देती है, फिर रिटर्न में क्या देते हो? फिर वादे, वादे पे वादे, वादे पे वादे, लेकिन जनता इंतजार करती रहती है आप वादा कब पूरा करोगे।
ओके गौरव भाटिया, वादा कब पूरा करोगे?
लेकिन बहुत
आखिरी दस सेकंड।
देखिए, पूरा देश कह रहा है कि मोदी जी की गारंटी है कि एक एक वादा पूरा होगा। मेरी बहन ने एक सवाल मुझसे पूछा, उन्होंने कहा 2014 के बाद क्या बदला है। मैं आपको बता दूं, जम्मू में IT आ गया, एम्स बिलासपुर में आ गया। 2014 से पहले एम्स का उदाहरण दे रहा हूं, समय कम है।
IT cell की बात नहीं हो रही, IT की हो रही है, IT सेल आ गया आपका हर जगह।
एक शांत, ये गलत, ये क्या था, ये तरीका हो, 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 आजम खां की भैंस ये किसको बुला, भैंस को ले आए क्या आजम खां की, जिसको शालीनता नहीं आती कि डिबेट में चर्चा कैसे होगी, है?
आयम कहाँ आ गया? आयम कहाँ आया? अरे आयम बताओ ना कहाँ आया? अरे उसने पूछा आयम कहाँ आया? आयम बताइए कहाँ आया? बिलासपुर, सुनिए बिलासपुर, सुना, सुनिए सुनिए, अभी देखिए झूठ। हाँ बोलिए बिलासपुर, आगे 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 आयम, आगे आगे बताइए,
जब जब अभी शांत कराइए, अरे तोते उड़ जाओगे, फूंक देंगे तो उड़
चलिए वक्त
आगे
जाओगे,
वक्त इतनी इजाजत दे रहा है, आप
बताइए। <laughs>
बदतमीजी है।
लोगों ने इतना साथ दिया, आप इस चर्चा में आए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।